हेलो एवरीवन, तो 68th BPSC का एग्जाम तो हो चुका है, अब बारी है 69th BPSC की। तो 69 BPSC के एग्जाम से पहले जो, अ, BPSC के जो चेयरमैन हैं उन्होंने कुछ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट्स दिए हैं कि अब से ये एग्जाम कैसे कंडक्ट होगा। और इससे पहले भी 68 BPSC के एग्जाम होने से पहले भी कुछ बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स आए थे BPSC के पैटर्न एंड एवरीथिंग को लेकर। तो आज के वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले तो अब तक क्या होता था ना, BPSC और BPSC जैसे ऑलमोस्ट सेम नेचर के जो अदर एग्जाम्स है, जैसे ऑडिटर, सीडीपीओ, ये सब के एग्जाम्स अलग-अलग हुआ करते थे। तो क्या हो-, होता था कि हर मतलब इन सब एक ही ऑलमोस्ट सेम नेचर के एग्जाम्स के लिए अलग-अलग फॉर्म भरना पड़ता था, अलग-अलग दिन एग्जाम होता था, अलग-अलग फीस भी देनी पड़ती थी। तो अब से BPSC ने क्या करा है कि BPSC से जैसे जो सेम नेचर के एग्जाम्स है, जैसे अ, BPSC है, ऑडिटर वगैरह, इन सब का एक ही कंबाइंड प्री लिया जाएगा। तो यानी कि अब आपको अलग-अलग फॉर्म नहीं फिल करना है, अलग-अलग एग्जाम देने नहीं जाना है, अलग-अलग फीस जमा नहीं करनी है। तो जो सेम नेचर के एग्जाम है BPSC से मिलते जुलते, जिनका paper and everything almost same होता है, उनका एग्जाम एक ही दिन, एक ही दिन होगा BPSC कंबाइंड प्री में, ठीक है, वो साल में एक ही बार होगा। तो ये एक, एक काफ़ी अच्छी चीज़ है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम ये बात कर लेते हैं कि आखिर 69 BPSC की प्रिपरेशन कहाँ से और कैसे करी जाए। तो देखिए, pw ने upscwallah के बाद अब लॉन्च कर दिया है pscwallah। pscwallah एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू आप अपनी पूरी जो पीसीएस लेवल के एग्जाम्स हैं, जैसे 69th bpsc या फिर UPPCS 24, उनकी प्रिपरेशन अपने घर पे बैठ के कर सकते हैं बहुत ईजिली और वो भी बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे। क्योंकि pw और alakhsir का तो मोटिव ही है quality education for all at minimum cost. pscwallah में यहाँ पर आपको एक सक्षम बैच मिल जाएगा जिसके थ्रू आप अपनी पूरी UPPCS 2024 और 69 bpsc की प्रिपरेशन कर सकते हैं। ये जो सक्षम बैच है ये इंग्लिश में है। यहाँ पर आपको one of the best teachers से पढ़ने का मौका मिलेगा। यहाँ पर आपको स्टडी नोट्स मिलेंगे, क्लासेस मिलेंगी, टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी, मैगजीन मिल जाएंगे, क्लास नोट्स मिलेंगे, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिलेगी। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक फाउंडेशन बैच है, तो यहाँ पर आपको पूरी मतलब स्टार्टिंग से आपकी प्रिपरेशन कराई जाएगी। अगर आपने कभी तैयार नहीं किया है या फिर BPSC से रिलेटेड आपको कुछ भी नहीं आता है, कुछ भी नहीं पता है, तो चिंता करने की बात नहीं है। फाउंडेशन बैच है, यहाँ पर आपको बेसिक से पूरी चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। इसका जो प्राइस है वो थ्री ट्रिपल नाइन है, जो कि ऑलरेडी अफोर्डेबल है, लेकिन अगर आप इसमें मेरा कोड यूज़ करेंगे which is BRK10, तो इसमें आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो अगर आप अपनी पूरी 69 BPSC या फिर UPPCS 2024 की प्रिपरेशन अपने घर पे बैठ के करना चाहते हैं, वो भी बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पर, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, do not forget to check out. दूसरी बात, बहुत समय से डिमांड हो रही थी कि, अ, BPSC में जो ई ऑप्शन है उसको हटाया जाए, तो अभी इससे रिलेटेड कोई अपडेट नहीं आया है। BPSC का कहना है कि इसके बारे में और सोचा जाएगा और क्या चेंजेस हो सकते हैं वो आगे चल के पता चलेगा। फिलहाल जो ई ऑप्शन है वो नहीं हटाया गया है।
और इससे रिलेटेड और भी एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ और बहुत ही हेल्पफुल चीज़ सामने आई है कि अब शायद ऐसा हो सकता है कि जब आप BPSC का फॉर्म भरने जाएंगे, पहले क्या हो रहा था कि अलग-अलग जगह बहुत दूर-दूर भी लोगों के centre पड़ रहे थे तो ऑप्शन नहीं आता था, मतलब जो उनका मन करता था वो वो centre दे, दे देते थे। तो अब ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ सामने निकल के आ रही है कि शायद ऐसा हो सकता है कि जब आप फॉर्म फिल करने जाएं तो आपको आपकी चॉइस का centre मिल जाए। ऐसा ऑप्शन अभी देखने को मिल रहा है कि शायद जब आप फॉर्म फिल करने जाएंगे 69 BPSC का तो शायद आपको ऐसा ऑप्शन मिल जाए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी अच्छे अपडेट्स हैं उन लोगों के लिए भी जो लोग you know ये सारे ही एग्जाम देते हैं और हर बार उन्हें अलग फीस देने पड़ते हैं, अलग पैसे देने पड़ते हैं, अलग centre पे जाना पड़ता है, एग्जाम देना पड़ता है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। बता दें आपको कि जो मेरिट लिस्ट है वो अलग-अलग तैयार होगी हर अलग पोस्ट के लिए, हर अलग एग्जाम के लिए, और जो कट ऑफ है वो भी अलग-अलग डिफाइंड होगा। बाकी सिक्सटी एट्थ BPSC से पहले ही BPSC ने अपने पेपर में क्या इंट्रोड्यूस कर दिया था, नेगेटिव मार्किंग का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस कर दिया था। यानी कि बहुत बार ऐसा होता था कि बहुत लोग तुक्के के बेसिस पे BPSC प्री निकाल लेते थे और इधर उधर स्टेट से भी BPSC देने जाते थे और निकाल लेते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं हो पाएगा क्योंकि अब नेगेटिव मार्किंग इंट्रोड्यूस हो गई है। और नेगेटिव मार्किंग कैसे है, वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है। तो यानी कि अगर आप एक क्वेश्चन सही करते हो तो आपको एक मार्क्स मिलेगा, और अगर आप चार क्वेश्चन गलत कर देते हो यानी 0.25 हर क्वेश्चन पे आपके कटेंगे मार्क्स, ठीक है। तो ये चीज़ को ध्यान रखना है। दूसरी चीज़, मेंस के लेवल पे जो बड़े बदलाव करे गए हैं वो ये है कि जो पहले ऑप्शनल पेपर होता था, जो पहले सब्जेक्टिव होता था, वो अब ऑब्जेक्टिव कर दिया गया है, प्लस क्वालिफाइंग कर दिया गया है, ठीक है। पहले वो क्वालिफाइंग नहीं होता था, बड़ा पोर्शन होता था, 300 मार्क्स का पेपर होता था, अब 100 मार्क्स का कर दिया गया है, ठीक है। बाकी जो सामान्य हिंदी था क्वालिफाइंग वो आज भी वैसा ही है। इसके अलावा BPSC ने भी 300 मार्क्स का एक एसे का पेपर इंट्रोड्यूस कर दिया है, ठीक है। तो अगर आप 69 BPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इन ये जो नए चेंजेस करे गए हैं, नया जो एग्जाम कंडक्ट करवाने का जो तरीका BPSC ने अपनाया है कि अब सारे जो, अ, रिलेटेबल काइंड ऑफ एग्जाम्स हैं BPSC जैसे, अ, उन, उनके लिए एक ही कंबाइंड प्री होगा। और ये सब चेंजेस को आपको ध्यान में रखना है अगर अब आप 69 BPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो और एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं तो, ठीक है। So that's it for today's video. I hope you guys are doing well. Till then, stay tuned on my channel.